बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान। बहुत हुआ सम्मान।
नमस्कार दोस्तों, हमारे देश के जो ये राष्ट्रवादी लोग हैं भाई साहब, ये बड़े कमाल के लोग हैं। इनका राष्ट्रवाद भाई साहब बीच बीच में चुनाव के टाइम ऐसा उबाल मारता है कि पूछिए मत। आप लोगों को याद होगा कि जब पिछले साल अभी बंगाल में चुनाव हो रहा था, देखिए कैसे हिलोरे मार रहा था। ये ममता दीदी, ये ममता दीदी जय श्री राम से चिढ़ती क्यों है? देख रहे हैं भाई साहब, ये ममता दीदी, इन्होंने इतने साल में बंगाल की हालत खराब कर दी है। अगर ममता दीदी जीत गई तो ये समझ लेना ये पाकिस्तान बन जाएगा, बांग्लादेश बन जाएगा। ये खतरे में है, वो खतरे में है, लोकतंत्र खतरे में है। ये कटमनी वाले लोग, ये पैसा जाता कहाँ था, ये लूटती है, ये यहाँ पे ये खतरे में, वो खतरे में। भाई साहब चुनाव खत्म हुआ, सारी बात खत्म हो गई, हो गई कि नहीं हो गई? लेकिन दो महीने इन लोगों ने इसी मतलब जिसको कहते हैं ना चरस बो रखी थी। ऐसा लग रहा था कि सारा खतरा सारे धर्म में और चीज़ों में, व्यापार में, रोजी रोजगार, देश के ऊपर पूरा खतरा बंगाल में ही है। इतना वहां पे जहर, नफरत और चीज़ें चुनाव के चक्कर में इतनी बो दी कि भाई साहब जब चुनाव खत्म हुआ तो उसके बाद में वहां देखिए वही नफरत निकल करके सामने आई। वहां पे इतने लोग, पता नहीं क्या क्या लड़ाई झगड़ा, मारा कूट, पलायन, ये सब हो गया। उसके बाद में चुपचाप आकर बैठ गए अपने घर में। तब कोई गया, दीदी ओ दीदी, कोई गया उनको देखने? उनके घर पे गया कोई? नहीं गया। ये अपना काम निपटा करके, आग लगा करके, नफरत फैला करके, बवाल काट करके चुपचाप लौट आए। अब इनको कोई मतलब नहीं बंगाल। बिहार में जब चुनाव था तो कैसे बोलते थे, याद है ना, अस्सी लाख करोड़ दूं कि बयासी लाख करोड़ दूं, बिहार को इन लोगों ने खा लिया, ये बिहार के लोग, ये बिहार की माटी और ये नफरत और ये। आज भाई साहब बिहार में देखो वही हालत, वही परेशानी, वही मजदूर, वही गरीबी, नौकरी, धक्के खा रहे लोग, कोई पूछने वाला है? लेकिन दो महीने जब तक चुनाव था ऐसा लग रहा था बिहार को इनसे ज्यादा तो कोई चाहता ही नहीं है। बिहार के लिए तो मतलब दो चार लोग अपनी जान देने को तैयार बैठे थे, ऐसा लग रहा था। अब कोई पूछने वाला है? वही हाल देखिए uttar pradesh में, ये तमंचावादी लोग, ये दंगावादी लोग, पलायन हुआ करता था, एक धर्म के नाम पे तुष्टीकरण होती थी, ये दंगावादी। देख रहे हैं भाई साहब कैसे माहौल बनाया जा रहा है। गर्मी शांत कर दूंगा, कोई कुछ कोई कुछ। आप बोलो, आप लड़ो, विपक्षी पार्टी है आपकी, एक दूसरे को उठा के पटक दो, लेकिन ये जो आप बोलते हो नफरतवादी और दंगावादी और तमंचावादी, ये ये करते थे वो कर, भाई साहब पाँच साल आप थे, सब बैठ करके आप सत्ता में थे, सब निपटा दिया होता। लेकिन ये जो आप बोल रहे हो इससे लोगों में, अवाम में, जनता के अंदर, अच्छा ये लोग ऐसे, ये गुंडे, ये आ जाएंगे तो ऐसा हो जाएगा, अच्छा ये ऐसे वैसे, ये सब आपस में लड़ना शुरू कर देते हैं। आपस में समाज में एक दूसरे के अंदर नफरत फैल जाती है। ये राष्ट्रवादी लोग हैं, ये, ये राष्ट्रवाद है कि आप किसी चुनाव के चक्कर में, वोट बटोरने के चक्कर में उस राज्य में जाकर के इतनी नफरत और इतना माहौल, इतना ये सब डिस्टर्ब कर दो और उसके बाद निकल लो। लड़ते जूझते जो लोग हैं यहाँ के, जनता है जो, वो आपस में लड़ती है। तो आपका तो काम है, अगर आप सच्चे राष्ट्रवादी हो, सच्चे देशभक्त हो, तो इस नफरत से, इस माहौल से लोगों को निकालो। अगर दूसरी पार्टी गलत है चीजें, तो आपको निपटा देना चाहिए था अभी तक पांच साल में उनको। आप फिर वही जाकर के उनसे आशीर्वाद दोगे, उनके यहाँ शादी में जाओगे, वहां बैठोगे, और जनता बेचारी, अच्छा ये लाल टोपी वाले और ये राष्ट्रवादी और ये फलाना और ये मुस्लिमों का और ये hindu और ये खतरे में, वो खतरे में, तू सुन तेरी ऐसी तेरी ये वो सोशल मीडिया में तेरी ऐसी तेरी वो, तू चम्मच तू फलाना डिमाका, आपस में लड़ते रहते हैं। भाई साहब ये लोग लड़ा करके निकल जाते हैं। आप सोचिए, ये राष्ट्रवाद है। सिर्फ चुनाव में अभी इनको राष्ट्रवाद याद आ रहा है, और बातें भी 2017 के पहले ये होता था, और 2017 के पहले यहां से पलायन और वहां से ये कैराना, ये सिर्फ वही आग उगलने वाली बातें जिससे लोगों का मतलब लगे कि हाँ यार ये सिर्फ आप लोग वोट के लिए कर रहे हैं। लेकिन जो भोली भाली जनता है, बहुत सारे लोग हैं जो ये चीज़ नहीं समझते हैं, तो उनके मन में तो एक भाव भर जाता है, आप तो निकल लोगे। ये जनता जो यहाँ की है, इनके दिल में इनकी भावना, ये कितने अड़ोस पड़ोस मोहल्ला, अपना शहर, अपना ज़िला, गांव, अपना क्षेत्र, वहाँ पर नफरत लिए घूम रहे हैं। क्या बांट रहे हो आप? और जब कोई मेरे जैसा आदमी अगर कोई ऐसी बात कर दे तो ये कहा जाएगा ये देखो फलाने का आदमी है, ये ढिमाके का आदमी, ये देखो इसके मुंह से आप सुनो। मतलब कोई अगर अच्छी बात कह दे, ये उसका आदमी, वो उसका आदमी, तुम ही लोग सब सही हो, यही राष्ट्रवाद है। अरे राष्ट्रवाद ये है जो सबके बारे में वाकई में सोचे। कोई कहता है ये उनके बारे में सोचते हैं, अरे ये उनके बारे में सोच रहे तो तुम भी तो इनके बारे में सोच रहे हो। तुम कहां प्रदेश के बारे में सोच रहे हो, कहां देश के बारे में सोच रहे हो?
तो भाइयों, ये समय ऐसा है कि इसको हम सबको, यहाँ की जो आवाम है, जहाँ जहाँ चुनाव हो रहे हैं वहाँ की आवाम को ध्यान रखना है, जनता को ध्यान रखना है, है ना, कि वो आपस में सौहार्द बना करके, प्रेम बना कर रहे और ये जो इस तरीके के लोग हैं इनको पहचाने और यही टाइम है इनको जवाब दे, ताकि आप लोग हमेशा मोहल्ले पड़ोस एक दूसरे के सुख दुख में काम आने वाले लोग, आप लोग चैन से रहें। जब ऐसा नहीं होता है तब फिर अपने को कहना पड़ता है बहुत हुआ सम्मान।
बहुत हुआ सम्मान बेटा बहुत हुआ सम्मान। बहुत हुआ सम्मान।